नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि घर में जो कलेश और दुख हो दुख आती है उसका अंत कैसे करें एक छोटी सी उपाय से। दोस्तों, कलेश का तो कोई कारण ही नहीं होता है। आए दिन हमारे घर में छोटी छोटी बातों पर बड़े बड़े रूप ले लेते हैं कलेश। कलेश का एक्चुअली कोई नाम ही नहीं है। आज अगर घर पर खाना खराब बन गया तो कलेश हो गया, ऑफिस को लेट हो गए तो कलेश हो गया, लेट क्यों आए इस बात पर कलेश हो गया, किसी का कहीं अफेयर हो गया इस बात पर कलेश हो गया, किसी का अफेयर टूट गया इस बात पर कलेश हो गया, कोई रिश्तेदार नाराज़ हो गया तो इस बात पे भी कलेश हो गया कि तुम्हारे वजह से कल ये मतलब रिश्ता जो है वो टूट गया। तो इन कलेशों से बचने के लिए मैं मात्र आपको एक उपाय बताने वाला हूँ, जो आप सोमवार को कर ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जो आप पाँच सोमवार या सात सोमवार कर ले तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ये मैं आपको एक छोटा ही उपाय बताऊंगा, लेकिन काम बहुत बड़ा सॉल्व होने वाला है। आपको सोमवार को क्या करना है, सोमवार को एक छोटी सी कटोरी लेना है शाम को, और आपको पीपल का पत्ता वो सुबह ही आपको अरेंज कर लेना पहले से ही। मतलब सुबह ही, मतलब आपको पत्ता तोड़ना नहीं है, नीचे में गिरा हुआ रहेगा वो उठा के लेके आ जाना है घर पर। फिर उस कटोरी में उस पीपल के पत्ते को रख देने का है और तीन चुटकी सरसों, वो पीली सरसों आपको पीपल के पत्ते के ऊपर रखनी है। फिर एक चुटकी आपको नमक रखना है। फिर आपकी जो मध्यमा उंगली है, जो बीच वाली उंगली है, उससे आपको पीली सरसों और नमक को मिला देना है। फिर आपको जो आपके घर का मेन दरवाज़ा है वहाँ पे सोमवार के शाम को थोड़ा-थोड़ा छिड़क देना है मेन दरवाज़ा के पास। फिर उसमें थोड़ा-थोड़ा पानी भी छिड़क देना है। और ये भी ध्यान रखें, अगर आप पानी को छिड़क रहे हैं तो वो बह के कहीं दूसरे के घर के दरवाजे में ना जाए, नहीं तो वही कलेश का कारण बन जाती है। ये बहुत छोटा ही उपाय है, बहुत थोड़ी सी सरसों ही बोला है मैंने और थोड़ी सी नमक और थोड़ा पानी बोला है, तो ये आप ज़रूर कर सकते हैं। फिर आप घर पर आ जाइए और उस कटोरी को रख दीजिए और बाकी जो और पीपल का पत्ता है उसे भी फेंक दीजिए और अगले दिन मंगलवार को उसमें झाड़ू लगा दीजिए। मात्र ये एक छोटा सा उपाय आपके घर के कलेश, झगड़े, दुख दर्द जो भी रहेगा बिल्कुल दूर कर देगा। और साथ ही साथ पक्षियों का दाना दीजिए, ज़रूरतमंदों को भोजन कराइए, वस्त्र दीजिए, जो भी आप कर सकते हैं। गाय को रोटी खिलाइए, कुत्ते या बिल्ली को बिस्किट खिला दीजिए, दूध पिला दीजिए। ज़रूरी नहीं है कि जब भी आप पिलाएं, रोज़ पिलाएं, जब भी आपको मन करे आप पिला पिला दीजिए। इससे करने से आपके कर्म स्ट्रांग हो जाते हैं और अगर आपके कर्म स्ट्रांग हो जाते हैं तो हमारे द्वारा किए गए कोई से भी उपाय ज़रूर फल प्रदान करते हैं। तो दोस्तों, आपको हमारा यह video पसंद आया होगा तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।